अपवाह तंत्र अपवाह से तातपर नदी में आने वाले जल प्रवाह से है जो भूमी की ढ़ाल एवं धरातलिय सनरचना पर निर्भर करता है किसी नदी में जहां जहां से पानी आकर मिलता है वह संपूर्ण शेत्र उस नदी का बेसिन कहलाता है मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां मिलकर एक तंत्र का निर्माड करती हैं जिसे अपवाह तंत्र कहते हैं इस नदी में नौका परिवहन का कार्य भी होता है अपवाह प्रणाली का अर्थ मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियों के बहाव क्रम से है ऐसी परिस्थिती में हर एक नदी का अपना निश्चित अपवाह बेसिन होता है हम चित्र चार दश्मलों पांच में देख सकते हैं कि नदी में पानी किन-किन शेत्रों से आ रहा है कुछ अपवाह प्रतिरूप निम्न लिखित है पहला व्रिक्षाकार द्रुमाकृतिक प्रवाह प्रतिरूप इस प्रकार की प्रवाह प्रणाली ऐसे प्रदेशों में पाई जाती है जहांके धरातल की चट्टानों में समरूपता मिलती है इस प्रतिरूप में मुख्य धारा तथा उसकी सहायक नदियां एक व्रिक्ष की शाखाओं जैसी दिखाई देती हैं, जैसे गंगा, यमुना, सिंधु, महानदी और गोदावरी का प्रवाह तंत्र। दूसरा जाली नुमा प्रतिरूप यह प्रतिरूप कोमल वा कठोर शैलों की भिन भिन सनरचना वाले शेत्रों में विक्सित होता है। इसमें सभी धाराएं धरातलिय धाल का अनुसरण करती हैं, नदियां एक जाल का निर्माण करती हैं तथा समकोणों पर मोड बनाती हुई समानांतर घाटियों में बहती हैं। सहायक नदियां भी समानांतर ही बहती हैं। सहायक नदियां मुख्य नदी से समकोण पर मिलती हैं। तब जाली नुमा प्रतिरूप का निर्माण होता है। इस प्रकार की नदी प्रणाली, सौरास्ट्र, निलगिरी तथा अमरकंटक की पहाडियों में पाई जाती है तीसरा आयताकार प्रतिरूप यह प्रतिरूप आयताकार संधियों और भ्रंशों वाले शेत्रों में उत्पन होता है मुख्य नदी से सहायक नदियों की शाखाएं और उपशाखाएं समकोन पर मिलती है भारत में इस प्रकार का नदियों का प्रवाह कम मिलता है लेकिन नौरवे के समुद्री तटों पर ऐसा प्रतिरूप मिलता है चोथा केंद्रोन मुखी प्रवाह प्रतिरूप जिस शेत्र में नदियां चारो ओर से आकर एक ही केंद्र की तरफ मिलती हैं वहां केंद्रोन मुखी प्रतिरूप दिखाई देता है राजस्थान की सांभर जील इसका उदाहरण है